देवभूमि हिमाचल प्रदेश की सुंदर सोलन घाटी में स्थित देश के सबसे प्रतिष्ठित, जिसको 174 इयर्स अठारह में प्रतिष्ठित ये विद्यालय लॉरेंस स्कूल, जिसकी प्रतिष्ठा देश और दुनिया के अंदर है। यहाँ पढ़ने वाला विद्यार्थी इस देश में अलग-अलग सेक्टरों के अंदर जहाँ नेतृत्व कर रहा है, वहाँ विश्व के कई देशों के अंदर भी पढ़ने वाला विद्यार्थी वहाँ पर नेतृत्व कर रहा है। लेकिन उसके मूल में उसका इस विद्यालय है, उसकी शिक्षा है, उसकी नींव है, जो एक अच्छी शिक्षा और संस्कार उसको विद्यालय में दिए हैं। वो देश और दुनिया में इस विद्यालय के पढ़ने वाले सभी विद्यार्थियों को मैं शुभकामनाएं देता हूं, बधाई देता हूं। और विशेष रूप से जो इस विद्यालय में भी पढ़ रहे हैं उन विद्यार्थियों को भी बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं, बधाई देता हूं। इस विद्यालय के चेयरमैन, मैनेजमेंट कमेटी के chairman major general Kulpreet Singh ji, headmaster Himmat Singh Dhillon ji, deputy headmaster Yash Saxena ji, इस विद्यालय में उन विद्यार्थियों को अच्छी शिक्षा, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा, संस्कार देने वाले सभी विद्यार्थी शिक्षकगण और मेरे विद्यार्थी भाई और बहनों, आज लॉरेंस पब्लिक जैसे प्रतिष्ठित विद्यालय के अंदर द सनावर मॉडल United Nation कांन्‍फ्रेंस 2021 में मुझे भी जुड़कर बहुत प्रसन्नता हो रही है। मुझे इस बात की भी प्रसन्नता है कि हमारी आने वाली पीढ़ी किस तरीके से दुनिया को जानना चाहती है, दुनिया में जो जितने भी संगठन हैं वह किस तरीके से काम कर रहे हैं, सामाजिक जीवन में काम कर रहे हैं, ये आज का विद्यार्थी जानना चाहता है। और इसीलिए आपने एक महत्वपूर्ण विषय पर ये चर्चा की है, इसके लिए मैं बहुत शुभकामनाएं देता हूं, बधाई देता हूं। साथियों, दुनिया के अंदर सारे देश अब प्रयास कर रहे हैं कि लोकतंत्र शासन प्रणाली से हम हमारा शासन चलाएं और दुनिया के अंदर जितने भी डेमोक्रेटिक देश हैं, उन डेमोक्रेटिक देशों ने माना है कि लोकतंत्र ही डेमोक्रेसी शासन पद्धति का सबसे महत्वपूर्ण तरीका है और इसलिए जहां डेमोक्रेसी नहीं है वो देश भी अपने यहां डेमोक्रेसी लाने का प्रयास कर रहे हैं। और मुझे आशा है कि आने वाले समय के अंदर विश्व के अधिकतम देशों के अंदर डेमोक्रेसी शासन पद्धति होगी, जहां जनता की सहभागिता होगी और जनता के चुनी हुई सरकार होगी। और इसीलिए पूरा विश्व अब एक होने की स्थिति के अंदर है और इसलिए हमने देखा है कि कोरोना वैश्विक महामारी में किस तरीके से देश और राज्यों ने अपनी सीमाओं को तोड़कर एक साथ सामूहिक इस वैश्विक महामारी के लड़ने का प्रयास किया और हमको बता भी दिया कि जब तक पूरा विश्व एक साथ सामूहिक मिलकर काम नहीं करेगा, चाहे महामारी हो चाहे देश की अन्य ज्वलंत समस्या हो, सारे विश्व की समस्याओं का समाधान करना है तो उसका एकमात्र विकल्प है कि सारा वैश्विक एक सामूहिक प्रयासों से, सामूहिक साझा पद्धति से अपने अपने देश की समस्याओं का समाधान भी करे और विश्व की समस्याओं का समाधान भी करे। और कोरोना जैसी वैश्विक महामारी ने अभी हमें सामूहिकता का संकल्प दिलाया है। मुझे आशा है कि हर महामारी, हर युद्ध, हर संकट हमें नए विकल्प तलाशने का मौका देते हैं और यही हमारे लिए चुनौती है कि जब एक वैश्विक महामारी ने पूरे विश्व को हिला दिया तो किस तरीके से हमें सामुदायिक सहयोग के साथ सारे विश्व को चलाना पड़ेगा। आपकी इस कॉन्फ्रेंस के दौरान कई विशेषज्ञ ने बताया कि वैश्विक संस्था यूनाइटेड नेशन किस प्रकार कार्य करती है, किस प्रकार विश्व के समक्ष उपस्थित विषयों पर चर्चा करती है, संवाद करती है और उसके समाधान के लिए कार्य करती है। और यही हमने अभी कोविड के समय पाया कि किस तरीके से हमने चाहे दवाइयां हो, चाहे वैक्सीन हो, हमने सामुदायिक प्रयास कर कर, सामूहिक प्रयास कर कर इस समस्या का समाधान करने का प्रयास किया है। भारत ने भी कोविड महामारी के अंदर पूरे विश्व के अंदर समस्याओं के समाधान का भी एक रास्ता बताया और किस तरीके से भारत ने इतनी बड़ी भौगोलिक हालात, इतनी बड़ी जनसंख्या होने के बाद भी किस तरीके से कोरोना जैसी वैश्विक महामारी से सफलता प्राप्त करने का कारगर कदम उठाया। ये बात सही है कि अभी कोरोना संक्रमण पूर्ण रूप से समाप्त नहीं हुआ है, लेकिन उसके बेहतरीन प्रयास हमारे देश ने भी किए, वैश्विक सहयोग भी किया और हमने भी अन्य देशों को सहयोग कर कर इस महामारी के समाधान के लिए सामूहिकता से काम करने का कार्य किया। आप जानते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध की तबाही के बाद पूरे देशों में एक बात उठी कि हमें वैश्विक शांति स्थापित करनी चाहिए और उस वैश्विक शांति के प्रयास के उद्देश्य से ही संयुक्त राष्ट्र की स्थापना की गई। 40 देशों की सदस्यता से 1945 में प्रारंभ हुई इस संस्था में आज 193 देश शामिल हैं। भारत इस संस्था का फाउंडर मेंबर रहा है। यूनाइटेड नेशन अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र का एक ऐसा उदाहरण है जहां पर सभी निर्णय सभी राष्ट्र मिलकर एक साथ लेते हैं। महासभा के अंदर 15 सदस्यों की एक सुरक्षा परिषद होती है जहां वैश्विक शांति और सुरक्षा के संबंधित मुद्दों पर महत्वपूर्ण निर्णय लिए जाते हैं। इन दोनों के साथ यूएन ने कुछ और बॉडीज भी हैं, यूनेस्को है, यूनिसेफ है, खाद्य एवं कृषि संगठन इत्यादि ऐसे संगठन है जिन संगठनों के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आपस में समन्वय और प्रयास कर कर कई मौजूदा समस्याओं के समाधान के लिए सामूहिक भी और अलग-अलग भौगोलिक स्थिति के अनुसार समाधान के लिए सामूहिक प्रयास भी करते हैं। अपनी स्थापना के बाद से ही यूएन वैश्विक शांति कायम रखने में सामान्य तौर पर सफल रहा है। यद्यपि कई क्षेत्रों में युद्ध की स्थिति बनी हुई है, पर उन्हें क्षेत्रीय स्तर पर भी उन युद्धों के अंदर शांति बनी रहे, इसका प्रयास यूएन करता है। और इसीलिए यूएन के प्रयासों के कारण ही आज अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वैश्विक शांति की दिशा के अंदर हम आगे बढ़े हैं और काफी हद तक हमें सफलता भी मिली है। मेरे युवा साथियों, आज पूरा विश्व अत्यंत गतिशील है और आपस में कनेक्टेड भी है। भौतिक दूरियां आज प्रासंगिक नहीं रही है। कुछ पलटों, पलकों में, कुछ घंटों में एक छोर से दूसरे छोर पर हम पहुंच जाते हैं। हमारा कम्युनिकेशन सिस्टम नेटवर्क इतना मजबूत है कि हमें सेकंड भर के अंदर पूरे विश्व की जानकारी एक प्लेटफॉर्म पर मिल जाती है, जिसके कारण हम काफी समस्याओं का समाधान कर पाए हैं। दुनिया के अंदर टेक्नोलॉजी के अंदर बहुत परिवर्तन आए और इस टेक्नोलॉजी के कारण ही आज न भौतिक दूरियां बची हुई है, न अन्य दूरियां बची हुई है। इसलिए हमारा नौजवान इस टेक्नोलॉजी के कारण विश्व की सारी जानकारियां अपने कई प्लेटफॉर्मों से जानकारी प्राप्त कर लेता है और उस देश के अंदर चलने वाली हर घटनाओं की त्वरित जानकारी भी देश के हर सक्रिय व्यक्ति को मिल जाती है। आज आवश्यकता इसी बात की है कि हम विश्व शांति के लिए हमारे प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि हमें आतंकवाद के खिलाफ सामूहिक लड़ाई लड़नी पड़ेगी, हमें विस्तारवादी नीति को भी रोकना पड़ेगा। इन दो विषयों पर, आतंकवाद पर जब भी मैं Speaker कांन्‍फ्रेंस में विश्व में जाता हूं, अधिकतम देश इस बात के मत है कि हमें आतंकवाद के खिलाफ सामूहिक लड़ाई लड़नी चाहिए और अधिकतम देश इस मत के भी हैं कि किसी भी देश की विस्तारवादी नीति नहीं होना चाहिए, अपनी अपनी बाउंड्री वाल को क्रॉस कर कर न तो वहां आतंकवादी गतिविधियां हो और न उसकी अपनी बाउंड्री बढ़ाने के लिए प्रयास हो। और इसके साथ साथ एक महत्वपूर्ण विषय पर और चर्चा होती है, वह महत्वपूर्ण विषय है जलवायु परिवर्तन। और जलवायु परिवर्तन एक सीमाओं पर रखकर जलवायु परिवर्तन के प्रयासों से सफलता नहीं मिलेगी। जलवायु परिवर्तन में अगर हमें सफलता प्राप्त करनी है तो वैश्विक प्रयासों की आवश्यकता है और इसके लिए भारत हमेशा अग्रणी है। विश्व के कई मंचों पर भारत ने जलवायु परिवर्तन के विषयों को लेकर नेतृत्व किया है, जबकि हमसे पहले वाले देश जलवायु परिवर्तन के विषय को लेकर अग्रणी थे, लेकिन भारत वह देश है जिसने जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण को सुरक्षित रखने के लिए हमेशा काम किया है। ये देश वो देश है जहां आदिकाल से पेड़ की पूजा होती थी। हम जानते थे पर्यावरण को सुरक्षित रखना है तो पेड़ लगाने हैं। आपको भी मैं आह्वान करना चाहता हूं कि आप अपने जीवन में हर वर्ष एक पेड़ जरूर लगाएं। ये संकल्प के साथ लगाएं कि ये पेड़ पर्यावरण को सुरक्षित रखने का काम भी करेगा, हमें फल भी देगा, औषधि भी देगा, हर तरीके से वह पेड़ हमारे जीवनदायिनी बनने का काम करता है। फिर हमारा पेड़ लगाने में क्यों न सहयोग हो, ये एक विचारणीय विषय जाना चाहिए। और दुनिया भी ये मानती है कि अगर ग्लोबल वार्मिंग से लड़ना है, क्लाइमेट चेंज से हमें लड़ना है, तो हमें पेड़ लगाना चाहिए, वृक्षारोपण करने का व्यापक संकल्प अभियान चलाना चाहिए। क्योंकि हम देख रहे हैं कि धीरे धीरे जलवायु परिवर्तन के कारण भारत के अंदर भूस्खलन हो रहे हैं, असमय बरसात आती है, मौसम में बहुत परिवर्तन हो रहे हैं और पिछले दशकों में आपने देखे होंगे लगातार हमारा टेम्परेचर 1.5 से 2 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ रहा है, जो हमारे लिए बहुत चिंता का विषय है। और विशेष रूप से आने वाला विद्यार्थी इसकी चिंता कर रहा है और आने वाला विद्यार्थी ग्लोबल वार्मिंग के खिलाफ इस चुनौती के मानकर लड़ रहा है और भारत का नेतृत्व भी कर रहा है। भारत में कम संसाधनों के बावजूद भी हमने पूरे विश्व के अंदर कई वैश्विक समस्याओं का उचित समाधान दिया है। जैसे मैं अभी कोरोना की चर्चा कर रहा था, सबसे पहले वैक्सीन बनाने का काम दुनिया में किया तो भारत ने किया और आज भी दुनिया के अंदर 50 करोड़ से ज्यादा वैक्सीन लगाकर सारी दुनिया को दिखा दिया है कि भारत किस तरीके से संकल्प के साथ काम करता है। और इसके लिए हमें समय समय पर हम विश्व के अंदर कई क्षेत्रों के अंदर भारत नेतृत्व कर रहा है। हमने क्लीन एनर्जी के विषय के अंदर हमने अग्रणी भूमिका निभाई है और इसलिए आज अंतर्राष्ट्रीय सोलर अलायंस का गठन हमने किया है, जिसका नेतृत्व भारत कर रहा है। 121 देश अभी तक उस अलायंस के सदस्य बन चुके हैं। ऐसे कई सारे उदाहरण हैं, जैसे पिछली बार लोकसभा के अंदर हमने टीबी समाप्त करने के लिए एक व्यापक प्रयास किया है कि एसडीजी जो यूएन ने तय किए थे और उसमें तय किया कि 2030 तक पूरे विश्व में हम टीबी समाप्त करेंगे। भारत ने लक्ष्य बनाया कि 2025 तक पांच वर्ष पहले हम टीबी समाप्त करेंगे। ऐसे कई उदाहरण मैं आपको दे सकता हूं। जब हमने एसडीजी के जो गोल यूएन ने तय किए थे, उनसे पहले हमने काम करने का काम किया है और इसलिए यूएन की इसी सामूहिकता की भावना के साथ हम काम कर रहे हैं और आने वाले समय इसके परिणाम भी होंगे। विद्यार्थियों और मित्रों, संयुक्त राष्ट्र की स्थापना को लगभग छिहत्तर वर्ष हो चुके हैं। उस समय स्थापना के जो लक्ष्य उद्देश्य और वर्तमान के अंदर लक्ष्य उद्देश्यों को लेकर व्यापक परिवर्तन हुआ है। यूएन ने भी इन बदलावों को अपनाया है और आज 21वीं सदी के अंदर यूएन अधिक प्रभावी तरीके से काम कर रहा है। इसलिए भारत ने भी सुरक्षा परिषद के विस्तार की मांग समय समय पर की है और यूएन के अंदर भारत सक्रिय भूमिका निभा रहा है। विश्व के अंदर जितनी भी अंतर्राष्ट्रीय समस्या हैं उसका हमें सामूहिक रूप से मुकाबला करना पड़ेगा, उन चुनौतियों को सामूहिक रूप से लड़ना भी पड़ेगा। इसीलिए भारत ने सतत विकास लक्ष्य एसडीजी के लक्ष्यों को पूरा करने के लिए व्यापक अभियान चलाया है। हमने संसद के अंदर नौजवान सांसदों के अंदर इसकी लगातार तीन तीन दिन तक सेमिनार किए कि किस तरीके से हम सतत विकास लक्ष्य एसडीजी गोल को निर्धारित लक्ष्यों के पहले कर सकते हैं। और भारत सरकार ने भी संपूर्ण देश का एक साथ सामूहिक विकास हो, देश के हर जिलों को अपने निर्धारित मापदंडों के अंदर समानता है, इसलिए नीति आयोग ने भी एक कार्य योजना बनाई है जो ऐसे 101 से ज्यादा जिले जो कहीं ना कहीं उन सतत विकास लक्ष्यों से पीछे चल रहे थे या जहां मूलभूत सुविधाओं का अभाव था, उसके लिए एक सौ एक सौ एक जिलों के अंदर इन तमाम लक्ष्यों को पूरा करने के लिए सरकार ने एक व्यापक कार्य योजना बनाई, जिससे कि हम संयुक्त राष्ट्र की इस पहल को, जिसमें 2030 तक के लक्ष्य तय किए हैं, उसको भी पूरा कर पाएं और मानवता के जीवन स्तर को भी बेहतर बना सकें। और इसीलिए उन जिलों के अंदर शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, कुपोषण हो, पेयजल हो, ऐसे संबंधित विषयों को लेकर नीति आयोग ने एक योजना बनाई। सरकार ने उस योजना को क्रियान्वित किया है। अब भारत का हर जिला अपने निर्धारित लक्ष्यों के अनुरूप चलेगा, सबका समान विकास होगा। ये दूरदर्शिता सोच सरकार की है और इसके लिए एक व्यापक कार्य योजना बनाई गई है, जिसके परिणाम आने वाले समय में अब दिखने लगेंगे। मित्रों, हमें यूएन के उन गोलों को प्राप्त करने के लिए आपकी संसद में भी डिबेट होना चाहिए। हमारे युवा विद्यार्थी जो विषय आपने रखा है कि संयुक्त राष्ट्र की जो संकल्पना है, उस संकल्पना को हम भारत में कैसे पूरा कर सकते हैं, और इसके लिए हमें कहीं ना कहीं लोकतंत्र के अंदर और हमारी सक्रिय भागीदारी निभाने की आवश्यकता है। हमारा नौजवान देश में हर कानून बनने की व्याख्या करे, कानून बनते समय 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 पर उचित सलाह सरकार को दे और इसके साथ साथ देश के ज्वलंत मुद्दों पर हमें चर्चा करना चाहिए, संवाद करना चाहिए। विद्यालय में संसद चलनी चाहिए। उस संसद में पक्ष विपक्ष दो पहलू बनाकर किस तरीके से हमारी चर्चा और संवाद का लाभ आने वाले समय के अंदर देश को मिले, इसके लिए हमारा क्या योगदान हो, ये भी हमें प्रयास करने की आवश्यकता है। जब हमारे नौजवान राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक संवेदनशील विषयों पर चर्चा करेंगे, भारत की भौगोलिक स्थिति के आधार पर चर्चा करेंगे, अच्छे सुझाव सरकार को भी देंगे, जनप्रतिनिधि को देंगे, तो एक अच्छे परिणाम हम भारत में ला सकते हैं। और इसके लिए हमें एक सामूहिक चर्चा हर विषय पर विद्यालय में भी होना चाहिए, देश के विषयों पर भी होना चाहिए, अंतर्राष्ट्रीय विषयों पर भी होना चाहिए। जिन जिन देशों ने बहुत जल्दी तरक्की की, विकास किया है, उन मापदंडों पर भी चर्चा होना चाहिए। लेकिन ये बात सही है कि भौगोलिक और जनसंख्या के आधार पर चर्चा करते समय हमारे मूल में विषय ध्यान रखना चाहिए। कई बार हमारे मित्र चर्चा करते हैं कि उस देश ने बहुत जल्दी तरक्की की है, वो देश हमारे बाद आजाद हुआ लेकिन हमसे कहीं आगे आया है। ये बात सही है कि चर्चा हो, इस बात की होनी चाहिए, लेकिन ये भी विचार करना चाहिए कि उस देश की भौगोलिक स्थिति क्या है, जनसंख्या क्या है। अगर उसको पैमाना रखेंगे, क्योंकि कई देश तो ऐसे हैं जो हमारे एक जिले से भी छोटे हैं, कई देश ऐसे हैं जो एक राज्य से भी छोटे हैं। इसलिए हमारी चर्चा के अंदर हमेशा भारत की जनसंख्या और भौगोलिक स्थिति को देखते हुए हमें कार्य योजना बनाने पर चर्चा करना चाहिए। उसका भी भविष्य में एक अच्छा परिणाम आएगा, क्योंकि हमारा नौजवान जितना टेक्नोलॉजी के अंदर आगे है, मैं विश्व में कहीं भी जाता हूं तो विश्व के हर देश के अंदर IT के अंदर तो विशेष रूप से भारत का नौजवान ही वहां नेतृत्व करता है। जब तकनीकी रूप से हम इतने मानव संसाधन हमारे पास है, तकनीकी रूप से हमारा नौजवान इतना दक्ष है, उसका उपयोग हमारे देश में भी होना चाहिए। और इसीलिए हमें इन सारे विषयों पर व्यापक चर्चा करना चाहिए। विद्यालय के अंदर हमारा देश लोकतांत्रिक मूल्यों पर अधिक मजबूत हो, हर सामूहिक कठिनाई और चुनौतियों में हम सामूहिक रूप से मिल मिलकर लड़ सकें, उसका अच्छा समाधान हम दे सकें, इसके लिए हमें प्रयास करना चाहिए। मेरा भी एक प्रयास रहता है। कोविड के कारण मैं आपके विद्यालय में व्यक्ति से उपस्थित नहीं हो पाया। मेरी इच्छा है कि कोविड का संक्रमण जैसे ही कम होगा, देश की युवा पीढ़ी को मैं संसद की कार्रवाइयों को दिखाऊंगा। संसद के अंदर हमारी लाइब्रेरी, डिजिटल लाइब्रेरी, देश के अंदर आज़ादी के बाद हमने 75 साल हमारी आज़ादी को हो रहे हैं, भारत ने कितनी तरक्की की है, हमारी विकास की यात्रा, हमारी लोकतंत्र की यात्रा कितनी लंबी रही है, इसके लिए समय समय पर हमारे देश की सबसे सर्वोच्च संस्था लोकतंत्र में संसद के प्रति भी लोगों का विश्वास, भरोसा बढ़े, इसके लिए भी हमने एक व्यापक कार्य योजना बनाई है। और इसीलिए केवड़िया गुजरात में जब हमारी कांफ्रेंस, Speaker कांन्‍फ्रेंस हुई थी, तो हमने कहा था कि देश का हर विद्यार्थी जैसे और किताब के ज्ञान को समझता जानता है, भारत के संविधान को भी समझे। उस समय भारत के संविधान में हमें अधिकार की बात होती थी। आज आजादी के बाद भारत का नौजवान अधिकार की चर्चा कम करता है, अपने कर्तव्य दायित्वों की चर्चा ज्यादा करता है। और हमें यही करना है। उस समय की परिस्थिति अधिकार लेने की थी, आज की परिस्थिति देश को देने की है। आज की परिस्थिति मेरा क्या दायित्व है, मेरा क्या सक्रिय योगदान देश को हो सकता है, उस सक्रिय योगदान में हमारी सक्रिय भागीदारी होना देश के लिए आज के नौजवानों के विशेष रूप से आवश्यक है। और इसके लिए मेरी जिम्मेदारी बन जाती है कि मैं देश के नौजवानों को लोकतांत्रिक प्रक्रिया से जोड़ूं। देश की जितनी भी जनतांत्रिक संस्थाएं हैं, लोकतांत्रिक संस्थाएं हैं, उनके प्रति देश के नौजवानों का और विश्वास, भरोसा बढ़े। केवल मतदाता के मतदान करने तक हम सीमित नहीं रहे, सरकार की हर गतिविधि और कार्रवाई पर हमारा समय समय पर सरकारों को सुझाव देने का भी अधिकार है और सरकारों को सही दिशा पर चले इसके लिए भी हमारा योगदान करने की आवश्यकता है। मुझे आशा है जिस तरीके से विद्यालय आजादी के पहले का विद्या विद्यालय है, अपने इस विद्यालय के व्यापक अनुभव और यहाँ पढ़ने वाला विद्यार्थी इस विद्यार्थी से लगातार जुड़ा रहेगा और आने वाले समय के अंदर मुझे आशा है भारत के लोकतंत्र को सशक्त मजबूत करने में लॉरेंस स्कूल के नौजवानों का बहुत बड़ा योगदान होगा। देश की समस्याओं के लिए समाधान के लिए योगदान होगा। देश के आम आदमी की समस्या का सॉल्यूशन भी आप देंगे और किस तरीके से हम आजादी के 75 साल में हमारे इस योगदान को देंगे भी सही और एक ढांचा भी तैयार करेंगे कि आने वाले 100 साल में भारत कैसा होगा, इसकी एक परिकल्पना भी, एक रोड मैप भी बनाने का काम इस विद्यालय का विद्यार्थी करेगा। मुझे आशा है आपकी ये संसद जिसमें व्यापक रूप से सार्थक चर्चा होगी, संवाद होगी, अपने अनुभवों को आप साझा करेंगे, देश में यूएन के अनुभवों को साझा करेंगे, यूएन की सोच को भारत के अंदर किस तरीके से हम लागू कर सकते हैं, कैसे हम अन्य देशों के अनुभवों का लाभ उठाकर भारत की समस्याओं को समाधान कर सकते हैं, कैसे विश्व के अंदर भारत कई विषयों पर और कई समस्याओं के समाधान में नेतृत्व कर सकता है, उसमें आपका योगदान होगा। पुनः मैं इस विद्यालय के हेडमास्टर साहब श्री हिम्मत सिंह जी ढिल्लों को या सक्सेना जी को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और इस स्कूल मैनेजमेंट के समिति के चेयरमैन कुलप्रीत सिंह जी को, और निश्चित रूप से मैं जल्द ही आपके विद्यालय में फिजिकल आऊँगा और जल्द ही आपके सारे विद्यार्थियों को भारत की संसद की कार्रवाई, संसद की गतिविधियां, हमारे म्यूजियम, हमारी लाइब्रेरी, हमारी आर्किज, अन्य जो पुरानी हमारी संसदीय यात्रा, भारत के विकास की यात्राएं, उसमें आपकी सक्रिय भागीदारी बने, इसके लिए मैं प्रयास करूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।